पन्नगे च सुरेंद्रे च कौशिके पाद संस्पृशि निर्विशेष मनस्काय श्री वीरस्वामिने नमः। इस श्लोक में वीर स्वामी को नमन किया गया है। वीर स्वामी यानी महावीर स्वामी, तो वीर स्वामी महावीर स्वामी को नमन, नमस्कार। अब प्रश्न होता है कि वीर स्वामी कौन से? वीर नाम तो पता नहीं औरों का, कईयों का महावीर नाम मिल जाए, किसी बालक का नाम भी वीर महावीर ऐसा कोई मिल जाए, तो कौन से महावीर को नमस्कार करें? एक नाम निक्षेप होता है, यानी नाम महावीर है तो महावीर नाम तो कईयों का हो सकता है। गृहस्थों में कईयों का नाम महावीर प्रसाद, महावीर नाम मिल, मिल सकता है। तो क्या नाम महावीर को नमस्कार करना है? नाम को तो क्या नमस्कार करें, नाम निक्षेप के वो तो हमारे लिए नमस्करणीय नहीं है। तो फिर कौन से महावीर को नमस्कार करें? तो कोई प्रतिमा है या कोई स्थान चिन्हित कर दिया, यह महावीर का स्थान, उस स्थान को वंदन कर लें। भी स्थान को वंदन किस आधार पर करें कि यह स्थान, इस स्थान का नाम महावीर कर दिया, एक मकान का नाम महावीर सदन कर दिया, एक कमरे का नाम महावीर कक्ष कर दिया, क्या उस महावीर कक्ष को नमन कर लें भी? वो अमुक गांव में महावीर कक्ष बना हुआ है, उस महावीर कक्ष को मेरा नमन है। क्या उस कमरे को या मकान को, एक कैंपस का नाम महावीर है मान लो, को उसको नमन करें क्या? भी उसको तो क्या नमन करें, वो तो निर्जीव है, कैंपस है, कमरा है, तो महावीर नाम भले है कमरे का, वो स्थापित किया वह मान लो, स्थापित है तो स्थापना निक्षेप उस रूप में है। तो कमरे को, मकान को, कैंपस को तो मेरा कोई नमन करने का इस श्लोक में कोई इरादा नहीं है। तो फिर प्रश्न है, कौन से वीर को नमस्कार करें?
कि वो मरीचि थे और तब बात चली थी कि तीर्थंकर बनेंगे वो चौबीसवें अंतिम तीर्थंकर बनेंगे, उनका नाम महावीर होना था। तो मरीचि, अभी तक मरीचि तो साधु मान लो बना ही नहीं हो, बन गया और वापिस सामान्य को छोड़ दिया है, तो क्या मरीचि को नमन कर लें? ये मरीचि महावीर अभी बने नहीं हैं। तो क्या महावीर नाम के एक बच्चे जन्मे थे ढाई हजार वर्ष पहले, माँ के पास माँ की गोद में रहते थे। उस बच्चे को नमन कभी, बच्चा तो अभी कोई साधु तो है नहीं, तो वो तो द्रव्य रूप में भले साधु वास्तव में नहीं है। कि तो कौन से महावीर को नमन करना है? तो श्लोक में कौन से महावीर को यह बात बता दी गई कि कौन से महावीर निर्विशेष मनस्काय, जिनका मन समता में था, सम था, ऐसे समता पुरुष महावीर स्वामी को मेरा नमस्कार है। तो प्रश्न है भाई, समता पुरुष आप कहते हो, कौन सी बात में समता रखी? कोई उदाहरण दो, किन बातों में समता रखी उन्होंने? ऐसे उदाहरण दो दो एक दूसरे से ओपोजिट हो, दोनों में सम रहे, ऐसा उदाहरण है क्या? तो श्लोक में उदाहरण भी दे दिया गया कि पन्नगे च सुरेंद्रे च कौशिके पाद संस्पृशि, कि सम कहाँ रहे, उसका एक उदाहरण है पन्नगे कौशिके सर्प, कौशिक सर्प, चंड कौशिक सर्प, उसने पादस्पर्श किया, डसा काटा जो भी, तब जो द्वेष में नहीं समता भाव में थी। एक और सुरेंद्र यानी देवों का इंद्र, इंद्र ने भी मानो नमन किया महावीर को, तो भी समत्व। एक अनुकूलता की स्थिति, देवेंद्र नमन करे कितनी अनुकूलता की स्थिति, और नागराज काटे प्रतिकूलता की स्थिति, इन दोनों परिस्थितियों में जो निर्विशेष रहे, सम रहे, ऐसे वीर स्वामी को मेरा नमन है, नमस्कार है। तो महावीर स्वामी मानो समता योगी, समता साधक, समता मूर्ति, ऐसे महापुरुष थे।
और बच्चे थे तो बच्चे के रूप में रहे, फिर बड़े थोड़े बड़े हुए तो पाठशाला ज्ञान अर्जन के लिए भी ले जाया गया और शीघ्र ही छुट्टी भी मानो मिल गई। फिर बड़े हुए, युवा अवस्था में आए और जैसा श्वेतांबर परंपरा में बताया गया है, गार्हस्थ्य में भी प्रवेश किया, विवाह भी हुआ और फिर समय आया माता पिता का देहावसान हो गया। संसार में माता पिता का भी एक स्थान होता है, माता पिता का अपना एक साया भी हो सकता है। तो वर्धमान, जो महावीर का ये नाम है वर्धमान, जब तक माता पिता विद्यमान थे तब तक दीक्षा की कोई वैसे बात, दीक्षा का कार्य नहीं किया। जब माता पिता संसार से विदा हो गए, यानी उनका देहावसान हो गया, तब दीक्षा लेने की बात की। और बात करने पर भाई साहब नंदीवर्धन ने कह दिया भी कि अभी तो दीक्षा वाली बात नहीं बैठ पाएगी, माता पिता का देहावसान हुआ है, अभी तो शोक चल रहा है, शोक है हमारे यहाँ, तो शोक के समय दीक्षा के उत्सव मोत्सव हम नहीं कर पाएंगे, यानी नहीं, जो भी बात हुई कि अभी तो नहीं। तो वर्धमान ने पूछा फिर कब, अभी नहीं तो कब, कोई टाइम तो तय हो ना, आखिर कब, लिमिट तो हो समय की। तो कहा गया कि भैया अब दो वर्ष रह जाओ, दो वर्ष के बाद दीक्षा देख लेते हैं। तो भाई जी ने कह दिया तो ठीक है, मान लिया, बड़े भाई साहब हैं, उन्होंने कहा है तो ठीक है, मान लेते हैं। संसार में एक बड़े भाई का भी अपना भी बड़ा भाई है, कोई बात कह रहा है तो सुन तो ले क्या बात कह रहे हैं। तो महावीर वर्धमान ने देखो बड़े भाई साहब ने कहा है, मान भी लिया। क्यों माना, हो सकता है उनके भी जच गई जो भी हुआ, पर माता पिता का देहावसान हुआ है, दो बरस अभी राजकीय हमारा शोक का समय है, तो शोक के काल में दीक्षा नहीं, क्यों दीक्षा में तो उत्सव मोत्सव होते हैं, तो वो शोक के काल में उत्सव मोत्सव बैठे भी कैसे। तो यह मन में आता है कि ये नंदीवर्धन ने मनाही की तो क्यों की।
इसकी हम कल्पना करें तो दो कारण हो सकते हैं। दो कारणों में एक तो यह कभी अभी तो मैं माता पिता के देहावसान की वेदना से भी पीड़ित हूँ, मानसिक एक अभी पीड़ा है, दोनों चले गए, माता पिता एक भी रहे तो अभी पिताजी गए तो भी माँ है, कोई माँ तो है, माँ गई तो पिताजी बैठे हैं, दोनों में एक है तो भी आदमी सोचे दोनों में एक तो विराज विद्यमान है, उनका तो साया है, तो दोनों ही चले गए। दोनों ही चले गए तो एक बड़ा शोक का एक, एक साथ मानो करीब करीब दोनों का साया उठ गया। तो कभी नंदी वर्धन ने कहा भी हो सकता है भी मैं खुद भी हमारा परिवार भी अभी शोक सागर में डूबे हुए हैं, तो अभी दो का शोक तो झेल रहे हैं, फिर भाई का और एक तरह से वियोग हो जाएगा। दीक्षा लेना तो परिवार से तो एक तरह से वो विदाई हो गई ना, तो एक वियोग की सी बात है, तो दो का, दो की मार झेलना भी मान लो मुश्किल हो जाए, तीसरी मार और साथ में पड़ेगी कि भाई भी चला गया, तो हमारे मन पर फिर इतनी वेदना को कैसे झेल पाएंगे। इसलिए अभी माता पिता की वेदना को झेल लेते हैं, तुम अभी तुम्हारी वेदना हमें मत दो। एक तो यह कारण भी के कि तीन तीन का वियोग झेलना कितना भारी पड़ेगा मेरे लिए, एक तो यह कारण हम कल्पना कर लें हो सकता है। दूसरा कारण यह है कि राजघराना है, राजघराने में माता पिता का देहावसान हुआ है, उनको तो राजकीय स्तर पर ही उनके शोक का सारा कालमान है। तो कभी माता पिता दोनों गए हैं तो राजकीय शोक के रूप में हम दो बरस रखेंगे। तो शोक का जो काल है दो बरसों का, उसमें थोड़ा संयम और ओछब मोछब ऐसा नहीं हो, शोक काल में थोड़ा ही ओछब मोछब करें। दीक्षा लोगे तो हम तो बहुत तरीके से सारे बरनोड़े जो होते हैं निकालना करना, जुलूस निकालना, शोभा यात्रा करना, गीत गाना, वो होते हैं। तो शोक के काल में यह बरनोड़ा और गीत और भोजन भोज कराना और यों ओछब मोछब करना, शोक के काल में वो एक ठीक नहीं बैठता। तो इसलिए नंदी वर्धन ने कहा होगा कि बिना उत्सव मोत्सव के तो मैं दीक्षा कैसे दूंगा, हमारे परिवार में दीक्षा हो रही है तो बिना एक सांसारिक हमारे रीति रिवाज जो हैं, दीक्षा हो तो उत्सव मोत्सव घोड़े पर बिठा कर वो और सारा जुलूस यात्रा बरनोड़ा करना, मुठ मुंह मीठा कराना आदि आदि चीजें होती है कि वो बिना किए तो हम दीक्षा कैसे दें। हमारे परिवार का तो एक बहुत ही बड़ा अवसर है। शादी तो परिवार में मान लो फिर भी हो जाती है, कभी बेटे की शादी, कभी पोते की शादी, कभी किसी की शादी, कभी छोटे भाई की, ये प्रसंग तो परिवार में बार बार आ सकते हैं। किसी के दीक्षा का उत्सव महोत्सव करना, वो मौका तो किसी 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 परिवार को मिले तो मिले, सबको कहाँ मिल सकता है। तो हमारे परिवार में यह दीक्षा का अवसर आ रहा है, हम तो ठाट बाट के साथ अच्छी तरह तुमको उत्सव महोत्सव सब करके विदाई देंगे। तो वो उत्सव महोत्सव अभी शोक काल में कर नहीं सकते, इसलिए तुम अभी ठहरो। तो ये दो कारण हैं, हम कल्पना से कर सोच सकते हैं कि नंदीवर्धन ने जो दीक्षा पर रोक लगाई या रोक की बात कही, इन ये दो कारण या दोनों में कोई एक कारण जो भी हो सकता है, परंतु वर्धमान ने नंदीवर्धन या जो भी परिवार के लोगों ने कहा उसको मान्य किया कि ठीक है, दो साल और देख लेते हैं। दो साल रहे, पर रहे साधक के, एक साधना के जीवन के रूप में, त्याग, संयम, साधना का जीवन दो वर्षों का लगभग का। तो ऐसे लगभग तीस वर्षों का उनका जीवन संपन्न हो जाता है। अट्ठाईस वर्ष के लगभग थे तब माता पिता का देहावसान, दो साल करीब और, तो तीस वर्षों तक वे गृहवास में रहे। अब दो साल पूरे हो गए। अब तो भाई साहब ने भी दो साल का ही कहा था, अब तो अभी दीक्षा का काम करना ही है। अब दीक्षा की तैयारी हुई और बहुत शिबिका में फिर मृगसर कृष्णा दशमी, मृगसर कृष्णा दशमी का दिन, और जो एक संसार की रीति सब अलंकार गहने पहना करके वर्धमान को अच्छी तरह शिबिका में मानो जुलूस के साथ ले जाया गया। फिर शिबिका से नीचे उतरे और फिर अलंकार और सब उतारना करना, और फिर तो केशों को भी उतारना, पंचमुट्ठियम लोयम, पंचमोष्टिक लोच लोच करके मुंडित हो गए और दीक्षा ग्रहण की। बस सब्बम सावज्जम, जो भी पाप कर्मम अकरणीयम, जीवन भर के लिए अब कोई पाप कर्म सब मेरे लिए अकरणीय हैं। साधु बन गए युवा अवस्था में, करीब तीस वर्ष की अवस्था में साधु बने। जो कोई उपसर्ग आएंगे उनको सहन करूंगा। लगभग साढ़े बारह वर्षों का उनका वो साधना काल रहा। और कितने उपसर्ग, वो चंड कौशिक सर्प नागराज वाली बात इस साधना काल में ही होती है। पन्नगे चय कौशिके पाद संस्पृशी, चंड कौशिक सर्प से भी मिलना हुआ। सर्प का भी भाग्य कि पैर भी मिला तो महावीर का मिला, कि काटना भी तो महावीर के पैर को ही वहीं काटना।
मतलब कोई तो पैरों में प्रणाम करते हैं, ना, नागराज ने अपनी विधि से उसका मानो वही प्रणाम मान ले, कुछ भी मान ले कि पैर में काटना वही उसका अपने ढंग का प्रणाम, क्या वो अपने ढंग से। नागराज की भी आसातना नहीं, नागराज की अपनी प्रकृति, अपना क्रम। परंतु नागराज का भी कल्याण हो गया, मानो पांव ऐसा मिला नागराज को कि कल्याण हो गया। महावीर को तो भले जो भी कष्ट पड़ा हो, कुछ भी हुआ हो, पर नागराज का कल्याण यूं हो गया कि महावीर से प्रतिबोध मिल गया। और महावीर ने कहा शांत हो जाओ नागराज, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, पिछले जन्मों को याद करो, पिछले जन्मों को देखो क्या स्थिति थी। पिछले जन्मों की बात सामने आई, नागराज को जाति स्मृति ज्ञान हो जाता है। और अब तो ऐसा संभला कि अनशन भी कर लिया, अब तो कल्याण करना है। और कुछ चींटियों ने और ने जो भी काटा शरीर को, नागराज को भी, नागराज ने काटा तो नागराज को भी मानो काटा चींटियों ने, जो भी समता सहन करना। नागराज का भी देहावसान हुआ, बहुत ऊंचा आठवां देवलोक, ऊंची गति, बेईमानी गति में जाकर पैदा हो गया। तो प्रभु महावीर के संपर्क में आने से उस चंड कौशिक सर्प पन्नगे चय कौशिके, उस कौशिक चंड कौशिक का भी उद्धार हुआ। तो ऐसे महावीर को नमस्कार है कि पन्नग ने पादस्पर्श किया तो भी द्वेष नहीं, शांति। देवराज ने नमन किया तो भी अहंकार नहीं, शांति। ऐसे वीर स्वामी ने नमः, तो मैं कौन से महावीर को नमस्कार करता हूँ? मैं उस महावीर को नमस्कार करता हूँ जो तीर्थंकर बने, वो आत्मा जो साधु बनी, तीर्थंकर बने, उस भाव अवस्था वाले यानी साधना साधुत्व वाले महावीर को, उस वीर स्वामी को मैं नमस्कार करता हूँ। तो ये चार निक्षेप हो जाते हैं, नाम निक्षेप, स्थापना निक्षेप, द्रव्य निक्षेप और भाव निक्षेप। मात्र नाम महावीर है, किसी एक बच्चे का नाम मात्र, उस महावीर को मैं नमन नहीं कर रहा हूँ। किसी मकान का नाम महावीर सदन, महावीर नाम दिया हुआ है, महावीर सदन, तो उस मकान को भी मेरा नमन नहीं है। वो बच्चा, छोटा बच्चा, मान लो वृद्धमान छोटा बच्चा है, खेल रहा है, उसको भी मेरा नमन नहीं। दीक्षा ले ली, केवल ज्ञान हो गया, तीर्थंकर बन गए, दीक्षा ले ली, उस महावीर को भी नमन है। फिर केवल ज्ञान हो गया, तीर्थंकर बन गया, फिर तो कहना ही क्या। तो उस महावीर को नमस्कार है जो साधु बने थे, वर्धमान नाम था, फिर साधु बने थे, साधना की थी, तीर्थंकर बने थे, ऐसे वीर श्री वीर स्वामी ने, वीर स्वामी को, महावीर स्वामी को मेरा नमस्कार। तो पन्नगे चय सुरेंद्रे चय कौशिके पाद संस्पृशि निर्विशेष मनस्काय श्री वीर स्वामिने नमः। ऐसे महावीर स्वामी को नमस्कार। तो जैन शासन जो भगवान महावीर से संबद्ध है, वैसे ठीक है जैन शासन संबद्ध है, बाकी ये महापुरुष जो होते हैं वो तो मानो सबके लिए अपनी मानो कल्याणी वाणी की वागलना करने वाले, फिर उनके जो अनुयायी होते हैं उनका एक समाज, एक समुदाय भले बन जाए, पर ऐसे महापुरुषों की वाणी कल्याणी वाणी है। वो जो भी महापुरुष हैं, दुनिया में कितने धर्म हैं, कितने पंथ हैं, कितने महापुरुष संत पुरुष हुए हैं, तो अच्छी वाणी है, कल्याणी वाणी है। अच्छी वाणी किसी भी ग्रंथ में है, किसी भी पंथ में है, किसी भी संत की है, तो अच्छी वाणी तो अच्छी ही है। मेरे संप्रदाय वाले गुरुओं की है, दूसरों की है, अच्छी वाणी अपने आप में अच्छी ही है, सच्ची वाणी सच्ची ही है। तो सच्ची वाणी का यथोचित सम्मान है, अच्छी वाणी का आदर है। तो ये महावीर स्वामी और फिर हमारे जैन शास्त्र, जैन आगम, इनमें भी कितनी बातें हमें, कितने श्लोक, कितने गद्य के रूप में कथन हमें उल्लेखन प्रसंग प्राप्त होते हैं। तो ये ग्रंथ हैं, उनका भी स्वाध्याय में उपयोग होता है। तो सुनने से भी स्वाध्याय हो जाए, संतों की वाणी को सुने, प्रवचन को सुने, तो भी एक प्रकार से वो स्वाध्याय या ज्ञानात्मक चेतना का प्रयोग हो सकता है। या पढ़ें तो भी हमें ज्ञानात्मक एक लाभ प्राप्त हो सकता है। तो महावीर स्वामी जैसे महापुरुष जो हमें इस अवसर्पिणी में चौबीसवें तीर्थंकर के रूप में जो बताए गए हैं, हम वीतरागता समता की साधना में आगे बढ़ने का यथासंभव प्रयास करें, यह काम्य है। ओम अरहम ओम अरहम।
हम सिद्ध योगी आचार्य श्री महाप्रज्ञ से प्रेक्षा ध्यान का एक प्रयोग करें।
आपको एक प्रयोग कराया जा रहा है श्वास प्रेक्षा का। पाँच सेकंड में श्वास लेना है, पाँच सेकंड भीतर रोकना है और पाँच सेकंड रेचन करना है और पाँच सेकंड बाहर रोकना है। इस प्रकार बीस सेकंड में एक श्वास। सावधान रहे, श्वास भरे, भीतर रोके, रेचन करे, बाहर रोके, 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 श्वास भरे। प्रयोग संपन्न। तो ये ध्यान के बहुत छोटे प्रयोग कराए हैं और इनका स्वयं बार बार अभ्यास करें तो एक अच्छा अभ्यास हो सकता है। ओम आश्रम।
एकाग्रता, तन्मयता, अपने आप को मंगलमय अनुभव करते हुए नमो अरहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो उवज्झायाणं, नमो लोए सब्बसाहूणं। एसो पंच नमोक्कारो सब्ब पावपणासनो मंगलाणं च सब्बेसिं पढमं हवई मंगलम। चत्तारि मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहू मंगलम केवलिपन्नत्तो धम्मो मंगलम। चत्तारि लोगुत्तमा अरहंता लोगुत्तमा सिद्धा लोगुत्तमा साहू लोगुत्तमा केवलिपन्नत्तो धम्मो लोगुत्तमो। चत्तारि शरणं पवज्जामि अरहन्ते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहू शरणं पवज्जामि केवलिपन्नत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। धम्मो मंगलमुक्किट्ठं अहिंसा संयमोतवो देवावितं नमंसन्ति जस्य धम्मे सयामणो। च इत्ता भारहं वासं चक्कवट्टी महिद्धियो सन्ति सन्ति करे लोए पत्तो गई मणुत्तरं। देव दानव गंधर्वा जख रखस किन्नरा बम्भयारिं नमंसन्ति दुक्करं जे करन्ति तम्। मंगलं भगवान् वीरो मंगलं गौतमो गणी मंगलं स्थूलभद्राद्यः जैन धर्मोऽस्तु मंगलम्। मंगलं मतिमान् भिक्षुः मंगलं भारमल्लकः मंगलं रायचन्द्राद्या मंगलं तुलसी गुरुः महाप्रज्ञोऽस्तु मंगलम तेरा पंथोऽस्तु मंगलम।
विघ्न हरण मंगल करण स्वाम भिक्षुनो नाम। गुण ओळख समरण किया सर अचिंत्या काम। विघ्न हरण मंगल करण स्वाम भिक्षुनो नाम। गुण ओळख समरण किया सर अचिंत्या काम। विघ्न हरण मंगल करण स्वाम भिक्षुनो नाम। गुण ओळख समरण किया सर अचिंत्या काम। सर अचिंत्या काम। सर अचिंत्या काम। एक दिवसीय त्याग आज आज के लिए धारणानुसार त्याग है।